Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम b.Ed Entrance Exam के commerce के प्रैक्टिस सेट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Which one among the following has not started commercial banking, यानी कि हमें इसमें से बताना है इसमें से कौन सी इंस्टीट्यूशन है जो कि जिसने कॉमर्शियल बैंकिंग स्टार्ट नहीं किया। SIDBI, IDBI, ICI and UTI. Full form मैं नहीं बताऊंगी, मैं आपको बहुत पहले भी बता चुकी हूँ इन सबकी फुल फॉर्म्स। आप सबको, अ, कमेंट सेक्शन में बतानी है इनकी फुल फॉर्म क्या होती है, सिडबी, इडबी, आईसीआई एंड यूटीआई की। मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, बहुत बेसिक है ये, ठीक है। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट बात करते हैं कॉमर्शियल बैंकिंग किसने स्टार्ट नहीं की। तो देखिए इडबी, आईसीआई और यूटीआई इन तीनों ने कॉमर्शियल बैंकिंग में डील किया है, लेकिन सिडबी कॉमर्शियल बैंकिंग इन्होंने स्टार्ट नहीं करी है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन जो हो जाएगा ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर हमें बताना है what is OTP in credit card transactions, यानी जब हम क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शंस करते हैं तो उसमें ओटीपी का क्या मतलब है। बहुत सिंपल है, old transactions password, owner is trading passcode, one time password या फिर वन टाइम पिन कोड। तो देखिए ओटीपी का मतलब होता है वन टाइम पासवर्ड, यानी कि जब आप ट्रांजैक्शन करते हैं क्रेडिट कार्ड के थ्रू या, अ, आप एटीएम कार्ड भी बोल सकते हैं, डेबिट क्रेडिट दोनों आ जाएंगे उसमें, तो वहां पर आपको एक ओटीपी मिलता है जिसको वन टाइम पासवर्ड बोलते हैं। आप उसके थ्रू उसको एंटर करके वहां पे अपना ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। बहुत सिंपल है, हम हर तरह के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, तो आप ये मत सोचिएगा कि ये तो बहुत सिंपल है, ठीक है। नेक्स्ट है the powers of control, the powers of controllers of capital issues of India is now shifted to, यानी कि जो भी हमारे जो पावर है कैपिटल इश्यू की वो हमारी अब शिफ्ट हो गई है। कहाँ पे शिफ्ट हो गई है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, SEBI, AMFI, ministry of corporate office. तो यहाँ पर बात की जा रही है कैपिटल इश्यू की। आप ये सारी चीजें छोड़ दीजिए, पर ये बात, अ, देखिए कैपिटल इश्यू हमारा कौन डील करता है, इस पर कंट्रोल कौन करता है, वो करता है हमारा सेबी, ठीक है। अब इसकी फुल फॉर्म क्या है ये भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए, जिससे कि आपका भी रिवीजन हो जाएगा और मुझे भी पता चलेगा कि आप लोगों ने यानी हमारे प्र-, जो भी प्रीवियस वीडियो है वो देखी है तो आपको इन सब की फुल फॉर्म पता है, ठीक है। तो सेबी जो है वो यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया गया है, सेबी के पास कंट्रोल इसका, जो भी कैपिटल इश्यूज से रिलेटेड जो भी ट्रांजेक्शन्स होंगे, कोई भी प्रॉब्लम होगी, उन सबका फेयर सारी चीज़ें हों, सारी डीलिंग फेयर हो, ये सारी चीज़ें देखना सेबी का काम है, इसको कंट्रोल सेबी करती है।
नेक्स्ट है which one of the statement is not true. अब इसमें से बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो हमारा सही नहीं है। फर्स्ट है institutional infrastructure facilities makes intelligence. जो इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर की जो फैसिलिटीज हैं वो हमें क्या बनाती हैं, इंटेलिजेंस बनाती हैं, इंटेलिजेंस होती हैं, सही है। एसटीसी, यहाँ पे इसको ना कैपिटल कर लीजिएगा, एसटीसी, ठीक है। STC is the chief canalising, canalising agent का मतलब यहाँ पे आप चैनल कर लीजिए, चैनलिंग एजेंट यानी कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हेल्प करती है चैनल के थ्रू उनको आ, सेल करवाने में, तो कैनलाइजिंग एजेंट यानी कि चैनलिंग एजेंट, जो आपने चैनल्स पढ़े हैं जो हेल्प करते हैं एक प्रोडक्ट को दूसरे पर्सन को सेल करवाने में, वो यहाँ पर इसका मतलब वो है। For export and import of agriculture products, IIPO, IIPO friends इसको भी आप कर लीजिएगा, कैपिटल आईआईपीओ है, ठीक है। IIPO organizes trade fairs and exhibitions. Letter of credit does not indicate that the bank will pay the value of imports to the exporter. अब देखिए यहाँ पर हमें बताना है not true, तो देखिए यहाँ पर हमने सीधे पकड़ लिया, यहाँ पे क्या है, letter of credit does not indicate, यहाँ पे डज not आ रहा है, जबकि लेटर ऑफ क्रेडिट तो ये हमारा इंडिकेट ही करता है कि जो भी इम्पोर्ट की वैल्यू है वो उसको पे करेगा एक्सपोर्टर को, ठीक है। तो यहाँ पे डज not नहीं होना चाहिए था, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन फोर हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट आते हैं, अब इसका जो हिंदी वर्जन है वो आप नीचे देख लीजिएगा। देखिए ये है question, which one is not finance company. अब इसमें से कौन सा फाइनेंस कंपनी नहीं है, जो एक वित्त कंपनी नहीं है, ठीक है। तो आप ये यहाँ पे देख सकते हैं, ऑप्शंस हैं hire purchase finance company, IRDA, mutual benefit finance company और लोन कंपनी। तो देखिए यहाँ पे हायर परचेस फाइनेंस कंपनी ये फाइनेंस प्रोवाइड करती है, म्यूचुअल बेनिफिट फाइनेंस कंपनी ये भी हमें फाइनेंस प्रोवाइड करती है, लोन कंपनीज जो होती हैं वो भी हमें फाइनेंस देती हैं लोन के टर्म में, ठीक है। अब यहाँ पे इरडा की बात आ रही है, तो इरडा कोई हमें फाइनेंस प्रोवाइड नहीं करती, ये एक रेगुलेटरिंग अथॉरिटी है जो कि रेगुलेट करती है। अब किस पर रेगुलेट करती है ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि इससे रिलेटेड भी मैं आपको एमसीक्यू करा चुकी हूँ। ये मैंने आपको बता दिया, एक रेगुलेटिंग अथॉरिटी है, ये रेगुलेट करती है। अब ये किसके ऊपर रेगुलेट करती है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इरडा कहाँ पे करती है। तो आप वहाँ पर साफ लिखिएगा कि आप जो भी क्वेश्चन लिख रहे हैं वो इरडा के बारे में लिख रहे हैं, तो इरडा जरूर वहाँ पे मेंशन कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The Securities and Exchange Board of India was not entrusted with the functions of। अब जो Securities Exchange Board of India है वो यहाँ पे एंट्रस्टेड नहीं करती फंक्शन, मतलब कौन सा काम यहाँ पे नहीं करती है वो बताना है। इन्वेस्टर की protection, ensuring fair practices by companies, promotion of efficient services by brokers या फिर improving the earning of equity holders. तो देखिए यहाँ पर ये बात पूछी जा रही है कि जो securities exchange board of India यानी कि सेबी, देखिए यहाँ पर आ गया, मैं आपसे ऊपर फुल फॉर्म पूछ रही थी, यहाँ पर इसका नाम आ गया, ठीक है। ये कौन सा फंक्शन नहीं करती? तो प्रोटेक्शन की बात करें तो यस, ये इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट करती है, जिससे कि कोई भी इन्वेस्टर को किसी भी तरह का आ, कोई भी डीलिंग में प्रॉब्लम ना हो, उसको प्रोटेक्ट करके चलती है। ये कंपनीज की फेयर डीलिंग भी देखती है कि वो सही काम कर रहे हैं, यानी इन्वेस्टर को किसी भी तरह के कोई भी एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं हो रहा है इन्वेस्टर का कंपनी के द्वारा, ये उसका काम होता है, तो ये भी करेक्ट है। नेक्स्ट है promotion of efficient services by brokers. हाँ, ये भी वो चेक करती है कि जो भी ब्रोकर सर्विस दे रहे हैं वो उसको प्रमोट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर नहीं पूछा है क्या नहीं करती, तो यहाँ पे ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा। ये इक्विटी होल्डर्स की अर्निंग को इम्प्रूव करने का काम नहीं करती। ये सब ये देखती है कि कंपनी जो भी इन्वेस्टर्स के साथ डील कर रही है वो फेयर हो रही है नहीं, उनको जो रेट प्रोवाइड की जा रही है इन्वेस्टर्स को, जो भी परसेंटेज से डिविडेंड दिया जा रहा है वो टाइमली दिया जा रहा है या नहीं, या फिर ब्रोकर्स को किस किस तरह की प्रॉब्लम आ रही है डीलिंग करवाने में, उन उनको प्रमोट करना, उनको सही से गाइडलाइंस प्रोवाइड करना जिससे कि सारी डीलिंग फेयर तरीके से हो सके, ये सारा काम करती है सेबी, ठीक है। प्रमोट करती है इन्वेस्टर को, इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट करके चलती है, इसका ये काम होता है। इसको ये अर्निंग को इम्प्रूव करना इसका काम नहीं होता, इसलिए ऑप्शन डी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, which one is not non marketable securities. अब इसमें से कौन सा नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज नहीं है, हमें ये बताना है। ऑप्शंस हैं corporate securities, bank deposit, deposit with companies या फिर पोस्ट ऑफिस सर्टिफिकेट डिपॉजिट। तो देखिए यहाँ पे नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज की बात की जा रही है। देखिए नॉन मार्केटेबल में जो बैंक डिपॉजिट है ये भी नॉन मार्केटेबल में नहीं आती, ये कौन सी है, मार्केटेबल है। डिपॉजिट विद कंपनी ये भी मार्केटेबल है, जबकि पोस्ट ऑफिस सर्टिफिकेट ये भी मार्केटेबल है। हमें यहाँ सॉरी यहाँ पे नॉट पूछा गया है, सॉरी यहाँ पे नॉट नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज पूछा गया है, जबकि ये सारी चीजें हमारी नॉन मार्केटेबल में आती हैं। यहाँ पर अगर हम कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज की बात करें तो ये नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज नहीं है। कैसे नहीं है? क्योंकि फ्रेंड्स ये जो सिक्योरिटीज होती हैं ये कंपनी सिक्योरिटीज होती हैं, इनके अंदर वो सारी जो हम बोलते हैं फीचर्स वो इंक्लूड नहीं होते, इसलिए हम इसको नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज नहीं बोल सकते। अब ये किस तरह की सिक्योरिटीज होती हैं, जैसे कि आप शेयर हो गया हमारा, डिबेंचर हो गया, कॉमर्शियल पेपर हो गया कंपनी के, ये सारी चीजें हमारी कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज के अंदर आती हैं, इसलिए नॉट नॉन मार्केटेबल सिक्योरिटीज में हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन, जो कि हमारा कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज। नेक्स्ट आते हैं, Which one of the following is not an instrument of credit control in banking system? अब हमें बताना है जो बैंकिंग सिस्टम, सिस्टम है उसमें से कौन सा इसमें से इंस्ट्रूमेंट नहीं है क्रेडिट कंट्रोल करने का, ठीक है। Open market operations, cash reserve ratio, tax rate या फिर ऑल ऑफ द अबव। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम ऑल ऑफ द अबव की बात करें तो ये तो बिल्कुल ही कट गया। अब आते हैं open market operations. Open market operations के थ्रू भी कंपनी, अ, जो बैंकिंग सिस्टम होता है वो अपने, अ, क्रेडिट को कंट्रोल करके चलती है। कैश रिजर्व रेशो भी आपने पढ़ा होगा। कैश रिजर्व रेशो के अंदर क्या होता है, वो कुछ परसेंटेज, अ, अपनी जो टोटल उसके पास कैपिटल होती है उसका कुछ परसेंटेज वो यहाँ पर कैश रिजर्व के रूप में रखती है, जिससे कि आगे किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम ना आए। इस तरह से वो क्रेडिट कंट्रोल करती है। अब यहाँ पे नॉट पूछा गया है तो टैक्स रेट किसी भी तरह से हेल्प नहीं करता क्रेडिट को कंट्रोल करने में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन 3 हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, which of the following is not a function of rural bank. अब इसमें से कौन सा रूरल बैंक का फंक्शन नहीं है, हमें ये बताना है। To accept deposit, to waive loans, to grant advantage, to supply input to farmers. तो देखिए यहाँ पर रूरल बैंक के फंक्शंस की बात की, रूरल बैंक के फंक्शंस वही सारे फंक्शंस हैं एक तरह से जो हमारे और बैंक्स में होते हैं। बस यहाँ पर क्या है, ये मोस्टली फोकस करते हैं जो भी हमारे रूरल एरिया होता है वहाँ पे जिस भी तरह का वर्क होता है उस तरह के वर्क में उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करें, ठीक है। बस वहाँ पे एरिया अलग होता है, काम सारे सेम होते हैं। जैसे कि टू एक्सेप्ट डिपॉजिट, ये डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है, to waive loans, loans provide करती है, टू ग्रांट एडवांटेज, ये उनको एडवांसेस भी देती है। जबकि बात करें to supply input of farmers, ये उनको इनपुट सप्लाई नहीं करती, ये इन, सब, जो भी इनपुट उन्हें चाहिए होते हैं उसके लिए ये उनको लोन देती है, लेकिन ये कभी भी उनको इनपुट डायरेक्ट नहीं देती, उसके लिए वो लोन देगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन 4 जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये रूरल बैंक का काम नहीं है, ऑप्शन 4 यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अब देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पर इसका क्वेश्चन दिख रहा है, ऑप्शंस यहाँ पर मुझे नहीं लगता आपको ये हिंदी में चाहिए। अब है from which date have all bank started sharing their ATM, इसको भी कैपिटल कर लीजिएगा एटीएम, ठीक है, ATM force of cost for transactions. अब यहाँ पर ये बात की जा रही है कि किस डेट से सारे बैंक ने एटीएम ट्रांजेक्शन्स के लिए उसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया यहाँ पर, ठीक है। कॉस्ट की बात की जा रही है एटीएम के कॉस्ट की, ठीक है, कॉस्ट उनसे लेना। अब देखिए जनवरी फर्स्ट 2009, अप्रैल फर्स्ट 2009, जुलाई फर्स्ट 2009 या फिर सितंबर 1 2009। तो बात करें तो एटीएम के लिए जो कॉस्ट थी वो इन्होंने स्टार्ट कर दी अप्रैल फर्स्ट 2009 से, ठीक है, सारे बैंक्स ने। तो ऑप्शन 2 यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है which of the following is not the fund based business of commercial banks. अब इसमें से कौन सा फंड बेस्ड बिजनेस नहीं है कॉमर्शियल का, वो हमें ये बताना है। DP operation, loans, deposit, depositing bills. तो देखिए यहाँ पे फंड बेस्ड बिजनेस की बात करें तो देखिए आपने लोन पढ़ा है, डिपॉजिट पढ़ा है, डिपॉजिटिंग बिल पढ़ा है, ये सारे फंड बेस्ड बिजनेस के पार्ट है। लेकिन बात करें डीपी ऑपरेशन की तो ये यहाँ पे इसका आंसर नहीं है। अब ये बात सोच, आप समझ लीजिए डीपी ऑपरेशंस क्या होता है। तो डीपी ऑपरेशंस ये एक तरह से जो भी डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनके साथ जो भी प्रोसेसिंग होती है, ऑपरेशन स्टार्ट होता है बिजनेस के अंदर, तो वहाँ पे उनके बीच एक किसी एक तरह से यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर लिया जाता है कि हाँ, मतलब एक प्रोसेसिंग उनके साथ स्टार्ट करने के लिए उनको जो भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो करवा ली जाती हैं इसके अंदर, जिससे कि वो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स वहाँ के लीगल बन जाएं, ठीक है। तो उसको बोला जाता है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स कॉरपोरेशंस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो होगा वो हमारा वन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है banking in India has its origin as early as period, यानी कि इंडिया में जो बैंकिंग का ओरिजिन है वो कब से है, किस अवधि से वो शुरू हुआ था, वैदिक पीरियड, मुगल, ब्रिटिश या फिर नन ऑफ these. तो आपने देखा होगा, आपने अगर बैंकिंग की हिस्ट्री पढ़ी होगी तो ये बताया जाता है कि जो बैंकिंग है वो इंडिया में आई थी ब्रिटिश टाइम पीरियड से, ब्रिटिश लेकर आए थे बैंकिंग को, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में ये हमारे बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट हो गया था, तो ये हमारी इतनी पुरानी है, ठीक है। तो ऑप्शन थ्री जो है वो हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है the maturity period of treasury bill is. अब जो हमारा जो ट्रेजरी बिल की जो मैच्योरिटी है वो कब कब है ये बतानी है। 91 days, 364 days, both A and B या फिर नन ऑफ the above. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए 91 डेज और 364 ये दोनों ही मैच्योरिटी डेट होती हैं ट्रेजरी बिल की, पीरियड होता है। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। अब देखिए यहाँ पर आप एक चीज़ को समझ लीजिए, टोटल जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं वो हमारे कितने टाइप के होते हैं, फाइव टाइप के। और जो ट्रेजरी बिल इंट्रोड्यूस का हुआ था ये इंट्रोड्यूस हुआ था 1986 में, ठीक है। कितने टाइप्स के होते हैं, एक होता है फोर्टीन डेज का, फिर होता है अगेन फोर्टीन डेज का, लेकिन इसको इंटरमीडिएट बोलते हैं, ठीक है, इंटरमीडिएट। एक होता है नाइन्टी वन डेज का, एक होता है one eighty two, one eighty two days का और एक होता है थ्री सिक्सटी फोर डेज का। यानी कम से कम डेज कितने होने चाहिए, फोर्टीन, और ज़्यादा से ज़्यादा थ्री सिक्सटी फोर, ठीक है। ट्रेजरी बिल एक साल से ज़्यादा के नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये थे इसके आंसर्स, ठीक है।
The accounting standard number 2, यानी कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 है of the international accounting, uh, standard committee, वो हमारा किससे रिलेटेड है। मैंने आपको बताया था कि, अ, इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के सिर्फ और सिर्फ आप ये देख लीजिए कि ये किससे रिलेटेड है, इससे अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आपको दो याद रखना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किससे रिलेटेड है, valuation of presentation of inventory, depreciation accounting, information to be disclosed and, uh, none of the above. तो देखिए दो की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 जो है वो हमारा यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा A, valuation and presentation of inventory से। डेप्रिसिएशन की बात करें तो, अ, डेप्रिसिएशन हमारा, अ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 से रिलेटेड है एंड हमारा जो इंफॉर्मेशन टू बी डिस्क्लोज्ड है ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 है। Disclosure of accounting policies, 2 inventory, 3 cash flow statement, 4 contingency event, 5 prior period, 6 depreciation, ठीक है। तो इस तरह से पूरे हैं 22 या 21 तक हैं, तो आप इनको बस याद कर लीजिए कि ये किससे किससे रिलेटेड है, बस इसके अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं the chartered accountant act was enacted in the year. जो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट है ये हमारा कब आया था, 1951, 55, 59 या फिर 49 में। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट जो है वो हमारा आया था 1949 में, तो ऑप्शन 4 यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है। पूरी तरह से इसको यहाँ पे लागू कर दिया गया था 49 में। नेक्स्ट आते हैं the first accounting standard issued by the accounting standard board of India. जो हमारा फर्स्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो जो इश्यू किया गया था accounting standard board of India के द्वारा, वो कौन सा है? अभी अभी मैंने आपको बताया था वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री, तो देखिए ये तो आपको पता ही चल गया ये 2 है। डेप्रिसिएशन ये भी मैंने आपको बता दिया 6। Disclosure of accounting policy and revenue recognition, इसमें से बताना है, तो डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी मैंने आप, आपको बताया था कि हमारा फर्स्ट से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है यहाँ पे फर्स्ट ही पूछा गया है, तो ऑप्शन 3 राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। रिवेन्यू रिकॉग्निशन आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है अगर आपको पता है तो, ठीक है। देखिए नहीं तो आप सीरियल वाइज इसको ऐसे रिकॉल कर सकते हैं। First disclosure of accounting policy, 2 inventory, 3 cash flow statement, 4 contingency event, 5 prior period, 6 depreciation, 7 construction, 8 research and development, 9 revenue recognition, ठीक है। तो ये 9 क्या हो गया, रेवेन्यू रिकॉग्निशन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं goods withdrawn by the proprietor from business for his personal use will be credited to. अब एक प्रोप्राइटर है अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से विड्रॉ करता है तो वो क्र-, उसमें, अ, वहाँ पर क्रेडिट कौन सी, अ, आइटम की जाएगी या फिर कौन सा अकाउंट किया जाएगा, sales account, purchase account, suppliers account या फिर स्टॉक अकाउंट। तो यहाँ पर बात की जा रही है उसके विड्रॉल से रिलेटेड है। तो देखिए।
जो स्टॉक अकाउंट है यानी कि जो विड्रॉल करेगा वो उसके पास कभी ना कभी स्टॉक में रखा रहा होगा, वो वही उसको आ, क्या करेगा, वहाँ से पर्सनल यूज के लिए निकालेगा, इसलिए स्टॉक अकाउंट किया जाएगा। परचेज नहीं कर सकती क्योंकि हमें नहीं पता जो स्टॉक वो निकाल रहा है या फिर जो पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है वो परचेज से निकाल रहा है। सेल्स भी नहीं आ सकता क्योंकि सेल्स अकाउंट तब आएगा जब वो कुछ सेल से रिलेटेड कोई ट्रांजेक्शन करेगा। सप्लायर्स भी नहीं हो सकता। स्टॉक इसलिए होगा क्योंकि वो कुछ माल उसके बिजनेस में रखा हुआ है एज अ स्टॉक, वो वहाँ से अपने पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not a function of accounting. अब आपको इसमें से बताना है कौन सा अकाउंटिंग का फंक्शन नहीं है। Keeping systematic record, protecting properties of business, maximising the results, meeting legal requirements. तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक अकाउंटिंग का काम क्या होता है, जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उनको रिकॉर्ड करके रखना, जो भी बिजनेस की प्रॉपर्टीज हैं प्रोटेक्ट करना, लीगल रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग सारे काम करना। लेकिन क्या काम नहीं होता, जो भी रिजल्ट्स हैं उसको मैक्सिमाइज करना इसका काम नहीं होता। इसका काम होता है अकाउंटिंग का सिर्फ रिकॉर्ड करना, सिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड करना, उनका मेंटेनेंस देखना सिस्टमेटिक तरीके से हो रहे हैं या नहीं, जो भी रूल्स प्रोवाइड किए हैं उस रूल के अकॉर्डिंग उनका रिकॉर्ड करना, और जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं या फिर जो भी लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं उन सबको फॉलो करना। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो इसका काम नहीं है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following does not constitute a current liability. अब इसमें से कौन सा हमारा करंट लायबिलिटी का गठन नहीं है? Bills payable, contingent liability, trade creditors या इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिबेंचर्स। तो देखिए करंट लायबिलिटी जो होती है वो लायबिलिटी होती है जो कि आपको एक साल के अंदर पे ऑफ करना होता है, और करंट लायबिलिटी का मतलब ही यही है कि कम से कम यानी कि बहुत कम टाइम पीरियड होता है उसके अंदर आपको इसका पेमेंट करना है। तो देखिए बिल्स पेबल ये होते हैं हमारे वन ईयर के, वन ईयर तक के। ट्रेड क्रेडिटर्स ये भी हमारे करंट लायबिलिटी का पार्ट है, इनकी टाइम पीरियड भी वन ईयर से कम का होता है। इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिबेंचर्स इसका भी टाइम पीरियड हमारा वन ईयर से कम का होता है। अब यहाँ पे जो ज़्यादा है वो है कंटिजेंट लायबिलिटी, इसका टाइम पीरियड ज़्यादा होता है, आकस्मिक होती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा, कंटिजेंट लायबिलिटी, क्योंकि इसका हमें कोई पता नहीं होता कि ये लायबिलिटी हमारी है भी या नहीं भी। तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये एक साल की है, हो सकता है फ्यूचर में हो जाए, हो सकता है नहीं हो। ठीक है, तो इसके लिए हम कोई भी टाइम पीरियड नहीं बता के चल सकते कि ये एक साल का है, दो साल का है, कितने साल का है, जबकि इनका टाइम पीरियड हम सबको पता है कि ये एक साल के अंदर तक के हैं। ठीक है, तो ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
In a business net assets on January first, यानी कि जनवरी फर्स्ट पर एक बिजनेस के अंदर जो नेट असेट्स थी वो छः हज़ार रुपये की थी और थर्टी फर्स्ट जनवरी पर वो उन rupees seventy five seven thousand five hundred की थी, ठीक है, दो थी। If he the withdrawals of the owner during January are rupees one thousand, अब वो जनवरी के टाइम पीरियड के अंदर वो एक हज़ार रुपये निकाल लेता है अगर कोई उस कंपनी का ओनर, तो नेट इनकम जनवरी की क्या होगी, ठीक है। तो आप देखिए ऐसे निकाल के चलिए, थर्टी फर्स्ट जैन को उसके पास कितनी संपत्ति थी, सात हजार पाँच सौ। कितनी असेट थी, सात हजार पाँच सौ की। उसने विड्रॉल किए एक हज़ार, तो विड्रॉल हमेशा ऐड होते हैं, तो एक हज़ार आपने ऐड कर दिए, कितने हो गए ये हमारे, आठ हज़ार पाँच सौ हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, और एक जनवरी को उसकी कितनी थी असेट्स जो थी, यानी कि जो ओपनिंग थी वो थी हमारी छः हज़ार रुपये की, तो इसको आपको माइनस करना पड़ेगा। अब छः हज़ार आप इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपको कितना बचा, दो हज़ार पाँच सौ। तो ये दो हज़ार पाँच सौ जो है जनवरी माह की जो है वो शुद्ध आय होगी, क्योंकि छः हज़ार तो पहले का ऐड था तो हमें माइनस करना पड़ा, और एक हज़ार उसने निकाल लिया, निकाला किसमें से, इसी में से निकाला होगा, इसलिए वो एक हज़ार ऐड करा है। लास्ट रिमेनिंग जो बचे दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ उसकी नेट इनकम है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। इसी तरह के छोटे क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा लंबे क्वेश्चंस इसमें नहीं पूछे जाते जिसमें आपकी लंबी कैलकुलेशन हो। नेक्स्ट है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब आपको ये स्टेटमेंट बताने हैं कि यहाँ पे जो रीज़न है वो सही है या नहीं। Accounting is the language of business. जो अकाउंटिंग है क्या वो बिजनेस की लैंग्वेज है? रीज़न है accounting provides all information needed by a businessman. यानी कि अकाउंटिंग जो है वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो कि एक बिजनेसमैन को चाहिए होती है। तो देखिए अकाउंटिंग प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि वो उसकी लैंग्वेज है तभी तो वो उसको प्रोवाइड कर रहा है सारी इंफॉर्मेशन। तो यानी कि जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग रीजन जो है वो बिल्कुल हमारा करेक्ट है। अब आप ऑप्शंस देख लीजिए, both A and R are true, R is the correct explanation of A, both A and R are true and R is the correct explanation of A, A is true but R is false and A is false but R is true. अब इसमें से आपको बताना है कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको क्या बताया कि अकाउंटिंग जो है वो बिजनेस के लैंग्वेज होती है, ये बिल्कुल सही है क्योंकि वो लैंग्वेज है तभी तो उस लैंग्वेज के थ्रू वो बता रहा है एक बिजनेसमैन को कि उसको क्या-क्या चाहिए या फिर कौन-कौन सी उसको इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। इसलिए जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग जो रीजन दिया हुआ है बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन वन जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
सीक्रेट रिजर्व्स में, रिजर्व में रिजल्ट इन बाय, अब जो सीक्रेट रिजर्व्स होते हैं वो हमारे किससे बनाए जाते हैं? Creating general reserve, providing excessive depreciation, over valuing of stock या फिर अंडर वैल्यूएशन ऑफ लायबिलिटीज। तो ऐसे कौन सा यहाँ पे पॉइंट है जिसके थ्रू हम सीक्रेट रिजर्व को अपने क्रिएट करते हैं, हमें ये बताना है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें सीक्रेट रिजर्व की, तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है हमारा प्रोवाइडिंग एक्सेसिव डेप्रिसिएशन। जब हम एक्सेसिव डेप्रिसिएशन प्रोवाइड कर देते हैं तो वहां पर हमारा क्या होता है, सीक्रेट रिजर्व हमारा क्रिएट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन अगेन हमारा सेम है लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस अलग हैं। तो क्या-क्या ऑप्शंस हो सकते हैं आप ये भी देख सकते हैं। तो इससे आपको एक क्या होगा, एक आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बनेगी कि सीक्रेट रिजर्व इस इसके थ्रू भी बनाया जा सकता है। सीक्रेट रिजर्व में रिजल्ट बाय, अब सीक्रेट रिजर्व जो है हम आपको इस ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताने हैं, जैसे कि premium on issue of share, यानी कि जो शेयर इश्यू करने पर जो प्रीमियम उसके साथ होता है उसके बेसिस पर, profit prior to incorporation, dividend equalisation reserve या फिर reserve created and of profit on the sale of fixed, यानी कि जो भी आरक्षित और निर्धारित बिक्री पर जो लाभ होता है उससे। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं, इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व जो है वो हमारा यहाँ पे पूंजीगत ना मानकर आयगत संचय माना गया है। और इसका मेन पर्पस क्या होता है डिविडेंड इक्वलाइजेशन फंड का या रिजर्व का, इसका मेन पर्पस होता है बनाने का कि जो भी हमारी जो डिविडेंड है उसकी रेट को प्रॉपर बनाया जा सके। कभी-कभी ऐसा होता है कि कंपनी को इनफ प्रॉफिट नहीं होता तो वो उस समय या उस साल अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनको कहाँ से डिविडेंड देगा, तो और अगर डिविडेंड नहीं देगा तो वहाँ पे जो इन्वेस्टर्स होंगे वो आगे से इन्वेस्ट नहीं करेंगे या फिर एक नेगेटिव इमेज बन जाएगी कंपनी की उन इन्वेस्टर्स के माइंड में। तो अपना जो इम्प्रेशन है वो सही बनाए रखने के लिए, कंपनी की इमेज सही बनाए रखने के लिए डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व बनाया जाता है, जिससे कि अगर किसी साल प्रॉफिट ना हो तो इस रिजर्व से वहां पर उनको डिविडेंड दिया जा सके। तो डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व जो है वो आ, हमारा सीक्रेट रिजर्व की तरह काम करता है। नेक्स्ट है which of the following is a revenue expenditure. अब इसमें से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा है हमें ये बताना है। Repairs on purchase of second hand assets to put into working condition, यानी कि कोई भी ऐसी रिपेयरिंग कराना जिससे असेट्स जो है वो वर्किंग कंडीशन बनी रहे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस कराना, cost of issuing shares and debentures, या फिर legal expenses to defend a suit filed by the competitor. तो हमें बताना है इनमें से कौन सा हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो देखिए अगर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बात करें तो व्यवसाय को निरंतर चलाए रखने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें आयगत व्यय करना पड़ता है। तो डी के अतिरिक्त अगर हम यहाँ पर बात करें तो बाकी सारे हमारे क्या हैं, हमारे पूंजीगत व्यय हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन जो होगा वो हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। ये option D, legal expenses to defend a suit filed by the competitor.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। In double entry system of book keeping are transaction affects. और डबल एंट्री सिस्टम जो है हमारा बुक कीपिंग का, उसमें ट्रांजेक्शन हमारे इफेक्ट करते हैं। कैसे? एक अकाउंट में दो बार, दो अकाउंट्स में एक, एक ही समय पर, one account in two ways, यानी कि एक अकाउंट में दो तरीकों से, या फिर two accounts in two ways each, यानी कि दो अकाउंट में दोनों तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम डबल एंट्री सिस्टम की बात करें तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए डबल एंट्री सिस्टम में ट्रांजेक्शन्स किस तरह से होते हैं। तो डबल एंट्री सिस्टम में हमारे जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो हमारे दोनों साइड होते हैं, यानी कि डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा राइट आंसर होगा वो यहाँ पे एक अकाउंट इन टू वेज, ये हमारा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे राइट आंसर है, क्योंकि एक अकाउंट में दो जगह एंट्री होती है किसी भी ट्रांजेक्शन की, एक होती है क्रेडिट साइड, एक होती है डेबिट साइड, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, ये पूरे यहाँ से क्वेश्चन है और ये हमारे ऑप्शंस थे। तो पहले हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग एक्टिविटीज। अब देखिए यहाँ पे हमें एक्टिविटीज को हमें यहाँ पे सीरियल वाइज लगाना है। Summarising the performance of a business, यानी कि बिजनेस के परफॉर्मेंस को समराइज करना। एनालाइजिंग द बिजनेस ट्रांजेक्शन्स, उनके बिजनेस ट्रांजेक्शन्स को एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना रिजल्ट, या फिर रिकॉर्डिंग द ट्रांजेक्शन्स। तो अकाउंटिंग साइकिल हमें यहाँ पे बताना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या आएगा, यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर आप देख लीजिए। ऑप्शन यहाँ पे सबसे पहले आएगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेन देनों का लेखन करते हैं, यानी कि हम क्या करेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे सबसे पहले। ठीक है, तो यहाँ पर हो गया हमारा फोर। सबसे पहले हम रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, उनका विश्लेषण करते हैं। विश्लेषण का मतलब यहाँ पर हमारा क्या हो गया, उसको एनालाइज करने से, तो हो गया हमारा टू, ये हो गया हमारा विश्लेषण करना। विश्लेषण करने के बाद हम क्या करते हैं, जो भी हमारी, जो भी विश्लेषण करने के बाद हमें जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो होगा उसको समराइज करना। समराइज करेंगे यानी कि हम उनको एक शॉर्ट वे में हम उन सारी चीज़ों को जो भी एनालाइज करने में निकल कर आया उसको हम शॉर्ट में उस पूरे चीज़ को लिखेंगे। तो ये हो गया हमारा वन। उसके बाद आएगा जो भी हमने समराइज किया उसके बाद हम जो भी रिजल्ट निकला उसको इंटरप्रेट करेंगे, यानी कि अब उसको हम बताएंगे कि ये इस तरीके से निकला, यानी कि उसको एक वैलिडेट, अम, किसी एग्जाम्पल के थ्रू या फिर अपने रेशियोज के थ्रू उसको हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि हाँ ये पूरी चीज़ थी जिसके थ्रू हमारा ये रिजल्ट निकल कर आया। तो यहाँ पर ऑप्शन फिर क्या आ जाएगा थ्री, तो हमारा जो वो बनेगा यहाँ पर साइकिल वो बनेगा फोर टू वन थ्री का। तो फोर टू वन थ्री यहाँ पे ऑप्शन टू में है, तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं the user group of accounting information is. अब जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन है उसका यूजर ग्रुप क्या कहलाता है? Owners of the business, managers of the business, potential investor of the business, यानी ऑल ऑफ द अबव। तो जो भी हमारा यूजर ग्रुप होता है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का, वो हमारा ओनर्स ऑफ बिजनेस भी होता है, मैनेजर ऑफ बिजनेस भी होता है, इन्वेस्टर भी हो सकता है। तो ये सारे ही यहाँ पर जो काम होते हैं ये इसके होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी हमारा all of the above right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the first accounting standard A S one issued by the Institute of Chartered Accountant of India is. अब जो हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 है वो हमारा क्या बताता है? Valuation of inventories, revenue recognition, change of financial position and disclosure of accounting policy. तो 1 जो हमें बताता है वो बताता है disclosure of accounting policies. Option 4 यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है accounting in modern age is regarded as. अब जो अकाउंटिंग मॉडर्न एज में है वो हमारा क्या बताता है? तो देखिए हम डायरेक्ट इसके आंसर की बात करें तो ये हमें बताता है all of the above, recording भी बताता है, लैंग्वेज ऑफ बिजनेस भी बताता है और ये बिजनेस इंफॉर्मेशन भी। तो ऑप्शन 4 यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको आज के क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो या, अ, आप सजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।